1.5, 2.5, 4 mm, 6 mm, 10 mm, 16 mm, 25 mm, 35 mm, 50 mm, 70 mm, 95 mm, 120 mm, 150 mm cable.
Hello दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं हूं SHANKAR YADAV और आप लोग देख रहे हैं अपना YouTube channel Shankar Yadav official. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं केबल कितना मोटा होता है, कितने mm का केबल कितना मोटा होता है। अगर आप 150 mm का केबल ले रहे हैं तो वो कितना मोटा होगा, अगर आप जैसे 25 mm का केबल ले रहे हैं तो वो कितना मोटा होगा, कितना जाड़ा होगा। वो भी आर्मर केबल के बारे में हम आप लोगों को बात करेंगे। एक लिस्ट है, वो लिस्ट को हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं, बताने वाले हैं और केबल एकदम ओरिजिनल रहेगा और पूरी विस्तार से कितने mm का केबल होता है और आर्मर केबल। तो पूरी वीडियो में बने रहिए और जो लोग नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन घंटी को ऑल कर दें ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं केबल कितने mm का होता है। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक लिस्ट मैं बना के रखा हूँ और ये है 1.5 mm का cable, 2 core armour cable है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है 1.5 और ये रहा 2.5 mm का आर्मर केबल 2 कोर का है। और ये 4 mm का वायर है, ये आर्मर केबल है, उससे थोड़ा मोटा है लेकिन ये 4 कोर का है। इसमें RYB एक ब्लैक आता है। और ये रहा 6 mm का केबल और इसमें ये आर्मर केबल है, उससे थोड़ा मोटा है, इसमें 4 वायर है RYB। और ये 10 यानी 10 mm का केबल है, ये उससे थोड़ा जाड़ा है, ये आर्मर केबल है। इसका जो आर्मर है अलग टाइप के दिया गया और आप देख सकते हैं ये भी RYB। ये 16 mm का आर्मर केबल है और इसमें आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा ये उससे भी मोटा है। ये 25 mm का आर्मर केबल है, ये थोड़ा उससे मोटा है। इसका PVC भी अलग है और इसका आर्मर केबल भी अलग है। और यहाँ पर 35 mm का केबल है, आप लोग देख सकते हैं। और इसका जो है हर चीज़ अलग है, चेंजिंग है, थोड़ा मोटा है। ये 50 mm का आर्मर केबल है। आर्मर का मतलब होता है अर्थिन वाला केबल। और इसका आप लोग देख सकते हैं ये कोर जो है एकदम अलग दिया गया है और ये भी RYB है। यहाँ 70 mm का आर्मर केबल है और आप लोग देख सकते हैं ये जो केबल है ये 3 कोर का है, इसमें जो है 4 वायर है। और यहाँ पर 95 का है, 95 का ये आर्मर केबल है। और यहाँ पर 120 mm का आर्मर केबल ये है और ये इसमें भी 4 वायर है, RYB 1 Newton यानी ब्लैक है।
आप देख सकते हैं, और इसका उससे थोड़ा ये मोटा और जाड़ा है। अब हम बात करेंगे सबसे नीचे वाले के, यहाँ पर 150 mm का एक केबल है और इसका केबलिंग यहाँ पर जो है नहीं है, इसका वायर टूट गया था। ये हाथ से हमने ये तरह लिस्ट बना के रखी हुई है कितने mm का केबल कितना मोटा होता है। इससे हमें फ़ायदा क्या हो रहा है, सबसे बड़ा फ़ायदा इसका ये है कि इससे हमें ग्लैन भरने में, और ग्लैन का जो नंबर है 1.5 mm का ग्लैन आप लेके आएंगे तो 1.5 में ही भर पाएंगे। अगर 25 mm का ग्लैन लेके आ रहे हैं तो आर्मर केबल में 25 mm का ग्लैन भरेंगे। अगर आप 120 mm का ग्लैन लेके आ रहे हैं तो 120 में ग्लैन भरेंगे। इससे एक और फ़ायदा होता है। तीसरा फ़ायदा हम आप लोगों को बता देते हैं। तीसरा फ़ायदा क्या है? तीसरा फ़ायदा क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए अगर हमें 1.5 का या 10 mm का केबल ले रहे हैं तो उसमें जो है लग मारा जाता है। जैसे आप ग्लैन भरने के बाद इसमें लग, ये जो वायर है इसमें लग भरे जाते हैं, तो 10 यानी 10 mm का ही लग लेकर आएंगे। और लग जो है इसमें आगे जितना कोर इसका छीलेंगे आप, इसका वायर का जो कोर होता है वो जितना छीलेंगे उतने ही लग मारा जाता है। तीसरा फ़ायदा हमें ये रहता है, केबलिंग याद करते समय हमें लिस्ट से आप आराम से याद कर सकते हैं कि 35 mm का केबल है तो उसमें जो है लग 35 mm का लगेगा और ग्लैन भी 35 mm का लगेगा, यानी दोनों चीज़ 35 mm का लगेंगे। तो अब आप लोगों को यहाँ पर पूरा विस्तार से समझ में आ गया होगा कि हमें केबलिंग याद करने से क्या फ़ायदा रहता है और जो है इसका लग याद करने से क्या फ़ायदा रहता है, और ये आसानी से आप पंचिंग कर सकते हैं लग से। अब यहाँ पर देखिए हम बात करें जो हमारी ये लिस्ट है, लिस्ट जो हमने बना के रखी है, इससे हमें फ़ायदा क्या रहता है, हम कहीं पर भी इंटरव्यू के लिए अगर जा रहे हैं तो हमें याद रहता है और हम जल्दी से बता देते हैं इतने mm का केबल में इतने mm का ग्लैन लगेगा और इतने mm का मतलब लग लगेगा, यानी 120 में 120 का ग्लैन लगेगा और 120 का मतलब जो इसका आगे के पिन टाइप आप देखे होंगे कहीं कहीं पर केबल में पंचिंग किया रहता है, वो उसे लग बोलते हैं उसे। अब यहाँ पर सबसे ऊपर 2 कोर का है, 2 कोर का केबल में आप आराम से पंचिंग अपने पिलास से अपने हाथ से भी कर सकते हो, उसके लिए ज़्यादा मशीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन यहाँ पर देखिए 1.5, 2.5, 4 mm, 6 mm, 10 mm, 16 mm, 25, 35, 50, 70, 95 और 120, 150 mm का केबल है। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो लोग नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन घंटे को ऑल कर दें, जब भी हम नई वीडियो बनाएं नोटिफिकेशन सबसे।